हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका आप ही के अपने यूट्यूब परिवार MRUDHAR CLASSES पर। दोस्तों, PTET 2024 का एग्ज़ाम कल है, तो परीक्षा देने जाएं तब किन किन बातों का आपको ध्यान रखना है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। आप इस चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, OMR SHEET KESE BHRE है, कौन से पेन का उपयोग लेना है और परीक्षा सेंटर जो केंद्र है वहाँ पर जाएंगे तब आपको कौन से दस्तावेज लेके जाना है। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे परीक्षा केंद्र पर जाएं तब कौन-कौन से दस्तावेज लेकर जाना है। परीक्षा केंद्र पर जाए तो आपके पास में आपका एडमिट कार्ड अभी तक आपने नहीं निकलवाया तो निकलवा लेना। कल सुबह आपकी एंट्री होगी सुबह 10 से 10:30 बजे के मध्य परीक्षा केंद्र पर, तो 10 बजे ही आपको परीक्षा सेंटर पर पहुंचना है। और उस समय आप घर से निकलें तब परीक्षा केंद्र पर जाएं, उस समय आपके पास में एडमिट कार्ड होना चाहिए, उसके साथ में आपके पास में आधार कार्ड, अगर आधार कार्ड अपडेट नहीं है, पुराना फोटो है, तो फिर आपके पास में पहचान पत्र होगा, वो ले जा सकते हैं। कोई एक ले जाना है, चाहे पहचान पत्र हो, आधार कार्ड हो। अगर आधार कार्ड या पहचान पत्र में से कोई नहीं है तो आपके पास में पैन कार्ड या फिर आपके पास में 12वीं या 10वीं की मार्कशीट होगी, वो आप लेके जा सकते हैं। तो ये थे दस्तावेज। और इसके साथ में अगर आपके फ़ोटो मंगवाए हैं साथ में तो वो भी आपको लेके जाने पड़ेंगे। पासपोर्ट साइज़ के 2 फ़ोटो आपको पास में रखने हैं। वैसे मंगवाए तो नहीं जाते हैं काफ़ी बार, लेकिन आप एडमिट कार्ड में दिशा निर्देश नीचे की तरफ दिए जाते हैं, वो एक बार पढ़ के ही जाना, ठीक है। वहाँ पर आपको पूरे दिशा निर्देश दिए जाते हैं। पेन कौन सा उपयोग लेना, तो ब्लू पेन ही उपयोग लेना है। बाकी आप दिशा निर्देश अपने एडमिट कार्ड में देख सकते हैं क्या क्या शर्तें हैं। अब बात करते हैं OMR SHEET KESE BHRE है। दोस्तों, जो ट्वेल्थ पास स्टूडेंट है और पहली बार तो B Ed PTET का फॉर्म भरा है, उन्हें कंपटीशन का एग्ज़ाम नहीं दिया है, तो ऐसी स्थिति में उन्हें पता नहीं है कि OMR SHEET KESE BHRE जाती है। तो OMR SHEET किस प्रकार से भरनी है वो मैं आपको एक बार बता देता हूँ। नमूना इस प्रकार की दोस्तों OMR SHEET आएगी, यानी कि आंसर शीट। जो आपके पेपर दिया जाएगा वो अलग दिया जाएगा और ये आंसर शीट है वो अलग दी जाएगी। उस पहले ये आंसर शीट मिलेगी, उसके बाद में ही आपको पेपर मिलेगा। तो आंसर शीट को आपको क्या करना है कि ये रोल नंबर भरने पड़ेंगे आपके एडमिट कार्ड में जो भी रोल नंबर है, और उसके साथ में प्रश्न पत्र दिया जाएगा, उसके क्रमांक आपको यहाँ पर टाइप करने होंगे, लिखने होंगे, और प्रश्न किस प्रकार से सॉल्व करने वो भी बताऊंगा, और आपका नाम यहाँ पर डालना पड़ेगा, उसके बाद में आपके हस्ताक्षर करने पड़ेंगे और परीक्षा तिथि आपको डालनी पड़ेगी। सबसे पहले बता देता हूँ किस प्रकार से आपको भरना है। जैसे कि यहाँ पर रोल नंबर दिया जाएगा, जैसे यहाँ पर 4 रोल नंबर है, यहाँ पर 2 है, यहाँ पर 7 है, यहाँ पर 8 है।
यहाँ पर दो है, यहाँ पर चार है और यहाँ पर चार है। तो इस प्रकार से आपके जो भी रोल नंबर है वो आपको यहाँ पे टाइप करने हैं। टाइप करने के बाद में यहाँ पर नीचे की तरफ सारणी दी गई है, जैसे कि चार नंबर है तो चार नंबर वाला ये गोला आपको भरना पड़ेगा। गोला किस प्रकार से भरना है, सबसे पहले बाहर ही ये बाउंड्री दी गई है, इसको इस प्रकार से करें, उसके बाद में अंदर की तरफ भरते जाएं। इस प्रकार से भरना है। जैसे यहाँ पर दो है तो दो वाला गोला यहाँ पर आपको पूरा का पूरा काला करना पड़ेगा, यानी पूरा का पूरा आपको यहाँ पर काला करना पड़ेगा। इस प्रकार से ये सात दिए गए हैं तो इस प्रकार से नीचे की तरफ सात वाला गोला पूरा का पूरा गोला करना पड़ेगा। आठ वाला है तो आठ वाला, पाँच वाला है तो पाँच वाला यहाँ पर गोला करना पड़ेगा। जैसे यहाँ पर पाँच है तो यहाँ पर पाँच वाला गोला पूरा का पूरा काला करना पड़ेगा। इसी प्रकार प्रश्न पुस्तिका में जैसे यहाँ पाँच दिए गए हैं तो नीचे की तरफ यहाँ पाँच वाला गोला पूरा पूरा काला करना पड़ेगा। इस प्रकार से ही आपको अपनी आंसर शीट यानी OMR SHEET को भरना है। उसके बाद में अटेंडेंस संख्या वगैरह वो होगी, वो आपको बोर्ड पे बता दी जाएगी वीक्षक के द्वारा। ये एक गोला है जो कि यदि अभ्यर्थी नकल या कदाचार या दोषी पाया जाता है तो ये वीक्षक भरने भरता है, आपको नहीं भरना है। अगर आपने भर दिया गलती से ही तो आपकी एग्ज़ाम कोई मायने नहीं रखेगा, यानी कि आपकी ये कॉपी चेक भी नहीं होगी, OMR SHEET चेक भी नहीं होगी और आपको कोई भी नंबर नहीं मिलेगा। इस गोले का ध्यान रखना हमेशा, इस गोले को नहीं भरना। जो पहली बार जाने वाले ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट है वो यहाँ ध्यान रखें कि आपने अभी भी ट्वेल्थ पास करी, आपको ध्यान नहीं, तो ये मैं आपको पहले ही बता देता हूँ। अब नीचे की तरफ आएंगे तो नाम डालना, आपको यहाँ पर अपना नाम डालना है अंग्रेजी में, यहाँ पर नाम डालेंगे। उसके बाद में नीचे की तरफ आपको हस्ताक्षर करने हैं, यहाँ पर यहाँ पर आपके हस्ताक्षर करने हैं। यहाँ पर आपकी परीक्षा तिथि वो आपको यहाँ पर टाइप करनी है। उसके बाद में यहाँ पर प्रश्न पत्र का क्रमांक यहाँ पर फिर से डालना है। आपकी जो पेपर दिया जाएगा उसके ऊपर सीरियल नंबर दिए जाएंगे, वो आपको यहाँ पर टाइप करने हैं। अब प्रश्न पत्र किस प्रकार से सॉल्व करने हैं, तो जैसे कि पहला प्रश्न आपका जो दिया जाता है वो आपके पेपर में होगा, वो आपको किस प्रकार से करने हैं। जैसे कि आपको एक बार बता देता हूँ, एक से लेकर के दस प्रश्न आप पहले ही बार में करेंगे, सॉल्व करेंगे। तो दस प्रश्नों के पहले आपको पेपर पे राइट लगवा लेने हैं, छोटे छोटे टिक कर लेने हैं कि इसका सी राइट है, इसका डी राइट है, इसका ए राइट है, जो भी दस प्रश्न हो जाएं उसके बाद में आपको फिर से गोले काले करने हैं। यानी गोले काले करने के लिए आपको किस प्रकार से, जैसे कि ये दिया गया है पहला ही प्रश्न है, इसका जैसे कि आंसर है डी, तो आपको किस प्रकार से भरना है, यहाँ पर डी वाला ऑप्शन है, यहाँ पर पहले एक बाउंड्री की तरफ से काला कर लेना, उसके बाद में अंदर की तरफ आपको पूरा का पूरा इसको काला करना, अधूरा काला नहीं करना, यानी कि यहाँ पर आधा नहीं करना, पूरा का पूरा आपको काला करना पड़ेगा।
इसी प्रकार से गोले भरने हैं। अगर इस प्रकार से राइट वगैरह लगवा लिया तो फिर आपके गोले नहीं भरे तो फिर आपकी कॉपी चेक नहीं होगी, यानी कि आपको प्रश्न पत्र में कोई भी नंबर आपको नहीं मिलेगा। ये आपको ध्यान रखना है। ये गोले इस प्रकार से पूरे के पूरे काले करने पड़ेंगे। जितने भी प्रश्न हैं, डेढ़ सौ प्रश्न दिए जाएंगे, उनमें सारे के सारे इसी प्रकार से दस प्रश्न के राइट पेपर में लगवा लिया, उसके बाद में दस का आप फिर से गोले भरने स्टार्ट कर देते हैं, उसके बाद में फिर दस सॉल्व करें, उसके बाद में गोले इसी प्रकार से आप सॉल्व करते जाए और गोले भरते जाए। कोई कोई स्टूडेंट ऐसे होते हैं, ज़्यादातर मैंने स्टूडेंट देखा है कि आप सबसे पहले पेपर सॉल्व करने में लग जाते हैं, पेपर सॉल्व करते करते पीछे पाँच या सात मिनट बचते हैं, उस समय वो गोले भरने स्टार्ट करते हैं। तो ऐसी स्थिति में उनके गोले पूरे नहीं भर पाते हैं। कम से कम आपको गोले भरने के लिए आधे घंटे का समय चाहिए, तो आधे घंटे में ही आप भर सकते हैं। इसलिए आप साथ साथ में प्रश्न सॉल्व करते जाएं, राइट लगवाते जाएं, उसके बाद में दस दस प्रश्नों के इस प्रकार से गोले भरते जाएं, ताकि आपका समय भी आसानी से बच जाए और आपके जो प्रश्न आपने जो जो राइट लगाए हैं पेपर के अंदर, वो तो आपके बिल्कुल यहाँ पर OMR SHEET में भरे जाएंगे, तो ये आपको नंबर दिया जाएगा। तो इस प्रकार से OMR SHEET भरनी है। मैंने आपको OMR SHEET KESE BHRE है, दस्तावेज कौन-कौन से लेके जाना है, इसके साथ में कौन सा पेन यूज़ करना है, पूरी जानकारी दे दी। बाकी जो भी आपके प्रवेश पत्र डाउनलोड करें उसके नीचे की तरफ आपको निर्देश दिए जाते हैं, तो निर्देशों की पालना आपको करनी है। थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।